हेलो गाइस वेलकम बैक टुवा चैनल हर ट्यूटर मेरा नाम रोनां करांद्र है और इस वीडियो के अंदर हम सिखेंगे लिनेर एक्वेशन इन टू वेरियेबल्स स्टाइश्टिक्स का लेसन नंबर वन येस ये हम लेसन नंबर वन स्टाइश्टिक्स का हमनोंने एक्सदैस है पर उसके मेले हम लेते हैं थोड़ा सा इंट्रदक्शन चैप्रस के बारे में और स्टार्ट करते अपने एक्सदैस 1.1 से पहले तो लिनेर एक्वेशन मतलब क्या है हम अंडर्स्टाइंड करते हैं और फिर अपने एक्वेशन तरफ बढ़ते हैं देखो करोंगे कि कि देखो दो वेरियेबल्स में ये देखो कि उसका टारी रहता है वह कितना रहता है इसवेरियेशन के अंदर्inaçãoथ्ऺ जिस समरे्डेबल्स की अंदर या डिगीरिट्ण के अंदर यह डिग्री 2 यहां पर डिग्री 1 जो भी कुछ रहेगा अगर ऐसा आ गया डिग्री 2, 3, 4 पर अगर ऐसा कुछ भी आने दो तो यह linear equation आपका नहीं है ओके linear equation मतलब क्या जिस equation के ऊपर डिग्री 1 रहेगा उसे ही हम क्या बोलते हैं linear equation बोलते हैं आप इसको ऐसे भी करके लिख सकते हो ओके गाइस तो इन दो तरीके से हम equations देखेंगे exercise के अंदर और उस equations को उस तरीके से solve करेंगे उस start करते हैं अपने exercise से जाइस वह start करते हैं अपने first sum के साथ क्या है first sum 3a plus 5 is equal to 26 यह first equation है आपका second equation है a plus 5 is equal to 22 यह आपका second equation है तो हम अभी answer को start करते हैं कैसे लिखेंगे पहले यह जो फॉर्स equation है इसको हम लोगया देंगे equation number 2 यह दोनों equation 1 और देख लिया अभी जो first step है यह question लिखने गाता वो first step क्या देखने है कि यह जो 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 नंबर यह यह जो जो variable से आपके इसके जो कौइफिशन्ट है वो किसके से में ओके तो यह के जो वे कोईफिशन्ट से यह यह से नहीं है तो जाने जो फिर बीके दोनों equation से में एक है यह हम लोग क्या करेंगे की यह समझा और यह सब्सक्राइब यां erme यह प्लस है लिए जिए को पता रहेगा यह जो हम जो प्लस रहता है यह प्लस में गणोर होता है यह ऐप्लस है यह गणोर। या ए आप गोल सकते हो तो अगर यह माईनस में कंवें खना गाया सबस्क्राइब यह कट गया ऑगे अब आप है क्या 26 प्वेंटिसिक्स माईनस 22 मैनस कंसिडर करना है प्लस अभी नहीं करना है 26 मैंस 22 आपको एंसर क्या आएगा 4 3a-a-a 2a राइट विकॉस 3a यहां भी हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ना 3a-1a is equal to 3-1 2 और a का a तो 2a ओके तो लिखते समय कैसे नहीं है 2a is equal to 4 तो यह 2 यहां भी multiple यहां जड़ी क्या होगा divide yes a is equal to 4 by 2 तो कैसे 2 1 0 2 2 0 4 तो therefore a is equal to 2 2 मिल गया अभी यह जो 2 हमको मिला है यहां कुंझे भी equation मैंने पूट कर सकते हो या इसमें भी या इसमें भी मैंने equation number 2 के अंदर पूट किया because a is equal to equation 2 because यहां पर एक वाज़े में यह मैंने ऐसे लिखा है because the equation में consider करूँगा फिर टू जो एक वैलू क्या है अपनी एक वैलू क्या है यहां पर दिये 2 तो मैंने टू लिख दिया प्लस फाइगा फाइगा फाइवी वैसे के वैसे इस इगल टू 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 है यहां पर जाएगा वा क्या है यगा टू जाएगा किया हो जाएगा माइनस टू प्लस में है तो फाइव ही यह आपका A और B का दोनों का वैल्यूस मिल चुका है तो आप दिखोगे कैसे देरफोर A, B is equal to 2, 4 is the solution यह है आपका answer बस इसी तरीके से आपको first sum solve करना है अभी हम जाते हैं अपने second sum के पास चलो guys start करते हैं अपने second sum के साथ क्या है अपना second sum x plus 7y is equal to 10, 3x minus 2y is equal to 7 यह अदना second sum कैसे लिखेंगे पहले समय हमने देखा है कैसे था हम फिर से एक बार देखते x plus 7y is equal to 10, equation number 1 यह हम लोग ने लिख लिया और यह equation 2 वैसे के वैसे 3x minus 2y is equal to 7 equation number 2 हमने लिख लिया guys first step मैंने पहले समय बोला था first step क्या है कि जो coefficient है वो सेम समय के check करने का दोनों में भी coefficient सेम नहीं है तो आप इस समय क्या करोगे एसा कौन सा दोनों में से जो number है जो आप select करोगे और उसको आपको जो equation है मतलब उसको आपको चेंज करना पड़ेगा इसके form में या इस equation को इसके form में या vice versa क्या करना चाहिए अभी देखो 3 यहां पर है यहां पर 1 है तो मैं क्या कर सकता हो यह पूरे equation को अगर मैंने 3 से multiply किया तो मेरा answer क्या आएगा 3x और पूरे इस ट्रॉंग को मेरा multiply होगा अगर मैंने इसको इसको तो 1 में consider कर नहीं सकता और इसको 7 और 2 को 7 और 2 एक की टेबल में कभी नहीं आते इसलिए मैं इन दोजों को कुछ भी करने सकता यह मुझे काम किसे जलाना पड़ेगा एक्स का जो coefficient है उसी से अगर मैंने यहां पर 1 को किसे भी multiply किया तो मुझे answer इससे multiply किया 3 से तो मुझे answer 3 आएगा that's why मैं इसके ओपर धहन दोंगा मैं इसके ओपर धहन दोंगा तो कैसे लिखूंगा multiply equation 1 by 3 so 3 into यह पूरा equation bracket के अंदर मैंने लिख लिया ओके तो कैसे सालोगा 3 into x 3x 3 into 7y 3 7 तर कितना 21 yes तो 21y is equal to 3 10 to 30 और इसको मैंने equation क्या नाम दिया 3 okay 1 2 और equation 3 अभी देखते सब हैं मैं कौन से equation देखूंगा यह 3 और यह 2 because 1 को मैंने convert किया है 3 में इसलिए मैं भी 1 को neglect कर दूंगा और 3 में से ही equation देखूंगा अभी मुझे बता हो गाईस इन दोनों में से बढ़ा कुन सा है चलो यह बढ़ा है तो इसलिए हम लोग देखते अगर यह सब्स्रेट होता है क्या तो इसलिए क्या करेंगे 3 से 2 सब्स्रेट करेंगे तो इसलिए क्या करेंगे 3x plus 21y is equal to 30 यह equation number 3 आपका और 2 लिखेंगे 3x minus 2y is equal to 7 यह equation कर दिया सब्स्रेटिंग का साइग आपको बता है जो पॉजिटिव रहेगा वो निगेटिव जो निगेटिव रहेगा वो पॉजिए फोजिटिव रहेगा वो निगेट अभी सब्सक्राइब करो मैंने देखा तो मुझे क्या आइडेटिफाय हुआ कि देखो यहां पर 3 है यहां पर 3 है तो यह थोड़ा सा सब्सक्राइब करें देखा तो इसने आपर मैंने एक्वेशन वन देखा तो एक्स प्लस 7 इंट वन इस इकल तो तेन वन दे लिखा तो यह थो 7 है वह आप यह प्लस में पर जाएक होगा माइनस तो एक्स इगल दो 10-7 तो 10 में से 7 के तो एंसर कितना आ गया 3 x is equal to 3 therefore x,y is equal to 3,1 is the solution यह बहुत दिजी सम है इस तरीके की सम आपको एक्जाम में जरूर आते है तो इसलिए है बहुत इजी सम है आपको यह वाला सम में ऐसे आ जाएगा तो क्या है थर्ड समको क्वेशन देखते हैं 2x-3y is equal to 9,2x plus y is equal to 13 यह अपना दो है यह दोनों equations से आतो आपको एकदम एजीन सकता हुआ है कि में तो पौसिटिव एक निगतिव करना है एक पौसिटिव एक निगतिव करना है एक अधि इस तरह के सम आगे दिखेंगे और यह दो पहले तो हम क्या करें है सब्स्राक्टिंग तो सब्सराक्टिंग एक्वेशन पर रूपने से टू फ्रॉम यह क्यों आएगा विकॉल यहां पर तरीं बढ़ा है और यहां पर नाइटीं चोटा है तो इसने लोग पहले यह लिखेंगे टू फिर वन कैसे लिखेंगे सब्सक्राइब है डिखने सब्सक्राइब यह पका पॉस्ट NS पॉस्टीव फिर से पॉसितिव को निगिटीव पहले तो क्या करेंगे ये से लोसे में इसको करने देज करेंगे यह हों हम या कुशच्राइबन पेर जी। यह तो इसलिए तो यह प्लूच नहीं तो फॉर तो वाइस इकल टू टू फॉर फॉर इपको एंसर मिल गया है यह तो पता चल गया कि यह आप लग तो यह पुछ नाइन तरी है जोटे-चोटे-चोटे-चोटे नमबर से इसलिए आप ऐसे कुछ नहीं आप सेकेंड में ट्राइक कर सकते हो और नहीं तो इसके अंदर अपने एक्वेशन वाइन के अंदर वाइक वैदुके वाइडू कहें वह तो टू-टू-ट्री यहांपर प्लस-3usanाओं था आपका हिसी क्लिए आपका हो गया तो इस तरीके से अपना फर्स सेकेंड और थर्ड सम एक्सराइज 1.1 का ये तीन सम अपने हो चुके अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो का लाइक जरूर करना अपने दोस्तों के दाश शेयर जरूर करना और चैनल पर नी हुए तो इसे सब्सक्राइब जरूर करना और बाजियो मोट्रिकेशन बेल आकोने उसे क्लिक जरूर करना ताकि मेरे लेटेश या और सब्सक्राइब आप मुझे पूद सकते हो और यह जो हमने कुशन सौल किये उसके पूटोस आपको डिस्क्रिशन में निचे बिड़ जाएंगे तो पहले उसके वह देखने से पहले आप एक्सिनाइज आगर देखोंगे वीडियो पूरा लास तेलक तो आपको जरूर म सब्सक्रिशन में जरूर कवर करेंगे तो तब तक के लिए स्टे हैपी स्टे होम एंड स्टे सिफ बाइबाइ